दोस्तों pf के बारे में एक फर्जी न्यूज़ और एक अफवाह फैलाई जा रही है। ये कह के कि 1 अप्रैल 2024 से एक नया नियम लागू हो गया है, जहाँ पे आपका ट्रांसफ़र ऑटोमेटिक हो जाएगा, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी। 1 अप्रैल से ही मेरे पास कई लोगों ने इस एसएमएस को भेजा है, जिसके अंदर मैं उन्हें समझा के थक चुका हूँ कि कृपया करके ये एक अफवाह है, ये एक र्यूमर है, आपको ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिल रही है, कहाँ से आपको कौन बता रहा है कि इस तरह का कोई नया नियम लागू हुआ है जो एक अप्रैल से लागू हुआ है। तो अगर आपको भी ये एसएमएस आया हो जहाँ पे आपको इस तरह से नजर आए कि आपका ऑटोमेटिक ट्रांसफर लग चुका है, आपका ट्रांसफर अब आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो आप देख सकते हैं मेरे दोस्त ने भी ये मेरे को मैसेज भेजा था, एक अप्रैल को ही भेजा था। मैंने इसको बता दिया था ये रूमर है, pf ऑफिस ने ऐसा कुछ नहीं बताया है। तो क्या है ये पूरी जानकारी? अगर आप भी इस चीज़ को लेके परेशान हैं, जैसे बहुत सारे pf मेंबर्स परेशान हैं, तो आप परेशान ना हो। मैं आपको इस बात के बारे में कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं PF कंसल्टेंट हूं। जो यहाँ बताऊंगा ये विद एविडेंस बताऊंगा। आप ध्यान से समझेंगे तो पहले आप एक बेसिक चीज़ समझ जाइए कि यूट्यूब चैनल या फिर न्यूज़ चैनल जो है वो आपको भरोसेमंद इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं। अगर मेरा भी चैनल आप देखते हैं तो भरोसा मत कीजिए जब तक मैं उस चीज़ को प्रूव करके ना दिखाऊं। आप ध्यान से अगर देखेंगे तो pf ट्रांसफर के बारे में एक अफवाह फैलाई जा रही है कि 1 अप्रैल से कोई ऐसा नियम लागू हो गया है जहां पे 1 अप्रैल के बाद अगर आप कहीं नौकरी ज्वाइन करेंगे तो पुरानी आईडी अपने आप ट्रांसफर हो जाएगी, उसमें आपको मैनुअल ट्रांसफर फॉर्म नहीं भरना पड़ेगा। जिस तरह से मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं, मेंबर होम पे आ गए, यहाँ ऑनलाइन सर्विस पे आना है, वन मेंबर वन pf पे आना है। ये प्रोसेस आपको नहीं करना पड़ेगा अगर 1 अप्रैल के बाद आप कोई नई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो। और ऐसा नियम खास तौर पे लागू हुआ है 1 अप्रैल 2024 से। इसके बारे में ना केवल हिंदी बल्कि बड़े-बड़े बिजनेस चैनल जो कि अपने आप को फाइनेंशियल चैनल बताते हैं, उन्होंने भी इस अफवाह को फैलाने में पूरा पूरा योगदान दिया है। उन्होंने भी इस चीज़ को कहीं से वेरीफाई नहीं किया कि ये जो ट्रांसफ़र की बात कही जा रही है इसके लिए क्या EPFO ने कोई सरकारी नोटिफिकेशन निकाला है, क्या उन्होंने कुछ ऐसा बताया है कि 1 अप्रैल से हम ऐसा कोई बदलाव कर रहे हैं? तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। तो क्या यहाँ पे अफवाह फैलाई जा रही है? जो बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल है, जो जहाँ पे हज़ारों लोग काम करते हैं, जहाँ पे जो लाखों लोग उन्हें पढ़ते हैं, क्या वो लोग अफवाह फैला रहे हैं? जवाब है हाँ। तो ऐसा वो अफवाह क्यों फैला रहे हैं? ऐसा इसलिए फैला रहे हैं क्योंकि इनका काम ही अफवाह फैलाने का है, इनकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है। जब भी आप कोई भी न्यूज़ पढ़ें या जब भी आप कोई भी वीडियो देखें तो उसमें ये ज़रूर देखें कि क्या किसी सरकारी रेफरेंस या किसी सरकारी नियम का हवाला दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा है।
यहाँ पे कहा जा रहा है एक अप्रैल से कुछ ऐसा लग रहा है, लेकिन भाई एक अप्रैल से जहाँ लग रहा है उसका कहीं कोई सर्कुलर नंबर, कहीं कोई नोटिफिकेशन, कहीं कोई तो ऐसा सरकारी डॉक्यूमेंट मेंशन करो जिससे हमें पता लगे कि जो आप कह रहे हैं वो कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के लिए आप EPFO की वेबसाइट पे जा सकते हैं या फिर यहाँ जो ट्विटर है इस पे जा सकते हैं। ट्विटर कैसे मिलेगा जी? ट्विटर यहाँ EPFO इंडिया कर लेना, उसके बाद ट्विटर पे टच कर देना। ट्विटर पे टच करके यहाँ पे मैंने एक तारीख का ट्वीट देखा, ध्यान से देखा है, एक एक ट्वीट देखा है, कहीं उन्होंने कुछ मेंशन किया हो कि ये ट्रांसफर के बारे में कोई ऐसा नया नियम हम बनाने जा रहे हैं, तो ऐसा कहीं पे भी कोई जिक्र नहीं है। तो क्या है ये सारा मामला, ये अफवाह फैली कैसे है? अफवाह फैलने के लिए ऐसे ही फैलती है, कहीं पे एक गणेश जी अवतार हो जाता है और वो गणेश जी के अवतार की जो न्यूज़ है वो दुनिया भर में फैल जाती है, उसमें कोई सच्चाई नहीं होती है। इसी तरह से यहाँ पे कोई भी अफवाह फैला दो और उसकी कोई सरपैर नहीं है, उसका कोई खंडन करने वाला नहीं है। EPFO तो जो एक्चुअल न्यूज़ होती है उसको नहीं बताता, तो अगर कोई अफवाह फैल रही है तो उसको रोकने का तो हम EPFO से सोच भी नहीं सकते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो ऑटो ट्रांसफ़र है ये कोई अद्भुत घटना है। ये ऑटो ट्रांसफ़र की घटना 2017 से, इस ऑटो ट्रांसफ़र का मतलब क्या होता है? ऑटो ट्रांसफ़र का मतलब ये होता है कि मान लो कि ये मेरा एक मेंबर वेबसाइट है, इस मेंबर वेबसाइट पे अगर मैं व्यू में जाके सर्विस हिस्ट्री पे जा रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को नज़र आएगा कि मेरे पास एक कंपनी है। मैं आपको एक ऐसा एग्जांपल दिखा रहा हूँ जहाँ पे एक से ज़्यादा कंपनी है। ये आप देखेंगे मैंने वीडियो बनाई है, इसमें देखिए बहुत सारी कंपनियां हैं, इस बहुत सारी कंपनियों में अलग-अलग पैसे पड़े हुए हैं। तो अभी हमें क्या करना पड़ता है, अभी हमें ये करना पड़ता है कि पुराने आईडी को ट्रांसफ़र करना पड़ता है। ट्रांसफ़र करने के लिए हमें रिक्वेस्ट लगानी पड़ती है, ट्रांसफ़र के रिक्वेस्ट। ऑटो ट्रांसफ़र की फैसिलिटी ये कहती है, और ये फैसिलिटी 2017 से ही है, 2024 1 अप्रैल में ऐसा कोई बदलाव नहीं हुआ है कि यहाँ पे हम समझे कि इन्होंने कुछ ऐसा नया नियम बना दिया या कोई नया सिस्टम बना दिया। ये 2017 से है और इस सिस्टम के अंदर क्या काम होता है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो, जैसे आप मान लो एक जगह आपने नौकरी छोड़ी, फिर आप नई जगह नौकरी ज्वाइन कर रहे हो, तो ट्रांसफर आपका ऑटोमेटिक तभी होगा जब आपकी पुरानी आईडी में एग्जिट डेट पड़ी होगी। पुरानी आईडी में एग्जिट डेट पड़ी है, उसके बाद आपने नया कंपनी ज्वाइन किया है, तभी आपका ऑटो ट्रांसफर होगा। आप चाहें तो इस ऑटो ट्रांसफर को स्टॉप कर सकते हैं। ऑटो ट्रांसफर को स्टॉप करने के लिए आपको 10 दिन का टाइम मिलता है। जब आपका ऑटो ट्रांसफर की रिक्वेस्ट लगती है तब आपके एसएमएस पे आता है कि भाई साहब आपका ऑटोमेटिक ट्रांसफर आया है, अगर आप इसे स्टॉप करना चाहें तो आप स्टॉप कर सकते हैं। ये प्रोसेस कैसे होता है ये मैं आपको एक रफ आइडिया दिखा देता हूँ। पहले मैं ये जो वीडियो बना रहा था इसमें मैं कुछ अंश दिखाना चाहूँगा आपको कि ये ट्रांसफ़र का प्रोसेस मैनुअली किस तरह किया जाता है। तो ट्रांसफ़र में हमें ये करना है कि हमें मेंबर होम पे आ जाना है।
आप ध्यान से इस पॉइंट को देखिएगा कि आप ट्रांसफ़र तभी कर पाएंगे जब एग्जिट डेट पड़ी होगी। अगर एग्जिट डेट नहीं है तो ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र नहीं होगा। 2017 में भी नहीं होता था और 2024 में भी नहीं होगा। अगर आपको ट्रांसफ़र रोकना हो, सिंपल सा आप क्या करेंगे, आप ऑनलाइन सर्विसेज में जाएंगे। मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। जो आपका ऑटो ट्रांसफ़र होता है वो ऑनलाइन सर्विस पे आएंगे, ट्रैक क्लेम स्टेटस पे आएंगे और यहाँ सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है स्टॉप ऑटो ट्रांसफ़र। तो स्टॉप ऑटो ट्रांसफ़र का मतलब यहाँ पे ये बनता है कि जब कोई ऑटो ट्रांसफ़र लगता है तो आपके पास यहाँ पे एक सेगमेंट बना रहता है जहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है कि आप इसे कैंसिल कर सकते हैं। मोस्टली लोगों को कैंसिल करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको इसे कैंसिल करने की ज़रूरत होती है। इसके रिगार्डिंग ही मेरे से एक कंसल्ट किया गया है आज के दिन ही, और कंसल्ट में जो पर्सन है वो इसी बात से बहुत ज़्यादा परेशान है कि वो अपना ट्रांसफ़र नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने मुझे फोर्स किया कि मैं इस वीडियो बनाऊं और वीडियो बना के इन्हें सेंड करूं। अभी भी ये कह रहे हैं कि भाई मेरे को वीडियो भेज दीजिए। अभी तो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, फिर एडिट करूंगा, फिर इन्हें भेजूंगा। तो मैं आप सभी लोगों को ये कम्युनिकेट करना चाहता हूं कि ये जो अफवाह फैलाई जा रही है ये टोटली अफवाह है। 1 अप्रैल 2024 से कोई नया नियम लागू नहीं हो रहा है। ये नियम 2017 से है और इसके अंदर इफेक्टिवनेस होने का 50% चांस है। 50% टाइम ही मैंने देखा है कि ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र लगता है। मोस्टली ऐसा होता है कि ट्रांसफ़र लगता ही नहीं है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह इस सर्कुलर के अंदर क्लियर कट बताया गया है। वजह मेनली ये वजह होती है कि पुरानी आईडी में एग्जिट डेट नहीं डली होती है। आप देखोगे इस सर्कुलर के अंदर क्या लिखा है, ये सर्कुलर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ लिखा है date of exit, reason of exit जो है अपडेट होना चाहिए, आपका uan नंबर एक्टिवेट होना चाहिए, मोबाइल नंबर अवेलेबल होना चाहिए, उसके बाद आपका ऑटो ट्रांसफ़र लग जाएगा। ठीक है जी, ऑटो ट्रांसफ़र को स्टॉप करने की भी बात हो सकता है यहाँ लिखी हो, अगर नहीं लिखी है तो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको एसएमएस के माध्यम से, यहाँ पे देखो एसएमएस और ईमेल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा जब आपका ऑटो ट्रांसफ़र लगेगा। कब ये ऑटो ट्रांसफ़र लगता है? जब आप नई जगह जॉब कर रहे हो, जैसे ही उसके एक महीने का पैसा जमा हो गया या कई बार पैसा जमा होने से पहले भी ऑटो ट्रांसफ़र की रिक्वेस्ट लग जाती है, आप उसे निश्चित तौर पे रिजेक्ट कर सकते हैं, उसे कैंसिल कर सकते हैं। आप देख लीजिए, जो मैं आपको कह रहा हूं आप यकीन मत कीजिएगा, मैं आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखा रहा हूँ सरकारी कागज के अंदर। ट्रैक क्लेम स्टेटस पे आपको जाना है, ऑनलाइन सर्विस पे जाना है, 10 दिन का आपको टाइम मिलेगा, 10 दिन के अंदर आप चाहें तो इसे कैंसिल कर सकते हैं। स्टॉप करना है, वहाँ आपको कमेंट करने के लिए बोला जाएगा, आप कुछ भी कमेंट कर दो, ओके यस नो कुछ भी कर दो, आपका वो ट्रांसफ़र कैंसिल हो जाएगा, कोई भी इशू नहीं है। 90% लोगों के लिए ट्रांसफ़र हो जाना एक अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर आपको लगे कि भाई हमें ट्रांसफ़र अभी नहीं करना है, किसी भी वजह से नहीं करना है, तो भी कोई घबराने जैसी बात नहीं है। जैसे अगर आपके पास ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र लग जाता है तो आप सिंपल सा कहाँ आएंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। सिंपल सा आप इस वेबसाइट पे आएंगे ऑनलाइन सर्विस पे आएंगे, ट्रैक क्लेम स्टेटस पे आएंगे। ट्रैक क्लेम स्टेटस में आपके पास यहाँ पे लिखा होगा कि आपका सीरियल नंबर वन लिखा होगा और यहाँ पे एक बॉक्स बना होगा, बॉक्स पे लिखा होगा डिलीट, ठीक है। तो आप सिंपल सा यहाँ पे डिलीट पे टच करेंगे। डिलीट पे टच करने के बाद आपके पास यहाँ एक बॉक्स बना आ जाएगा, वहाँ पे कहेगा कि आप यहाँ रीज़न डालो, रीज़न डाल के ओके करो। तो रीज़न में आप कुछ भी लिख देना, रीज़न में आप ओके लिख देना, ओके लिख के फिर आप इसे अप्रूव कर देंगे तो आपका डिलीट हो जाएगा। क्या कंपनी को कुछ पता लगेगा? कंपनी को कुछ नहीं पता लगेगा। क्या आप आगे ट्रांसफ़र करेंगे तो दिक्कत आएगी? बिल्कुल नहीं दिक्कत आएगी, ना तो कंपनी को पता लगेगा ना ट्रांसफ़र होने में दिक्कत होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं जो आपको कह रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट सही जानकारी है, आप इस बात पे भरोसा कीजिए। मैं pf का ही काम करता हूँ, जो बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट सही बता रहा हूँ। यकीन ना हो आप pf ऑफिस जाके पूछ लीजिए, लेकिन कृपया करके कभी भी इन न्यूज़ चैनल्स के भरोसे मत बैठिए। ये न्यूज़ चैनल वाले एक नंबर के बिके हुए हैं, दलाल हैं, गोदी मीडिया है, और यहाँ पे जो भी ये बताते हैं, अगर आपको कोई सरकारी कागज़ ये देते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डालते हैं, तो ही आपको इनका भरोसा करना है, वरना इनका ज़ीरो परसेंट भरोसा कीजिए। और किसी भी एसएमएस और किसी भी ईमेल पे तभी भरोसा कीजिए जब आप किसी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके उसको वहाँ वेरीफाई कर लें। ऐसे ना तो अफवाह सुनिए और ना अफवाह फैलाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।